Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है। सो, जैसा कि फ्रेंड्स हम लोग इन सेशंस के अंदर अपने Current Affairs को कवर अप कर रहे हैं, तो बात करें Current Affairs की, वो Current Affairs जो आपको Prelims प्लस Mains 2021 के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं, हम लोग उन Current Affairs को अपने Target IAS 2021 के सेशंस में कवर अप कर रहे हैं, powered by the Abhimanyu IAS। और स्टूडेंट्स एक चीज़ याद रखें, हम लोग ये सेशंस को 70 Days के अंदर कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि बिफोर the Prelims of 2021 हमारा ये सेशन कवर अप हो जाएगा बहुत ही बढ़िया ढंग से। और इन सेशंस के अंदर हम लोग मोर देन 1 ईयर के Current Affairs को कवर अप कर रहे हैं। क्लियर? और अगर बात करें अभी तक के हमने मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई को कवर अप कर लिया है और आज का हमारा सेशन अगस्त के Current Affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। और अभी तक के हमने अगस्त के ऊपर 3 से 4 लेक्चर्स को कवर अप कर लिया है और आज का हमारा थर्टीएथ लेक्चर भी अगस्त 2020 के Current Affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। तो क्लियर है स्टूडेंट्स? तो हम लोग शुरू करें आज का हमारा ये सेशन। और अगर बात की जाए, myself Karan Agarwal, I am the current affairs mentor in the Abhimanyu IAS। तो लीजिए स्टूडेंट्स, हम लोग आज की अपनी सबसे पहली न्यूज को कवर अप करने जा रहे हैं। <clears throat> हमारी आज की सबसे पहली न्यूज रहती है कि new proposal for the solar power. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है news for the GS paper 1 and sorry 2 and GS paper 3 के लिए, याद रखिएगा। क्लियर? हम शुरू करते हैं यहां से। अब है क्या चीज, यहां पे देखें, यहां पे लिखा है कि जो मिनिस्ट्री है, जो मंत्रालय आ गया न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी का कंसेप्ट देखिए, न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी का उन्होंने रिसीव किया एक proposal, receive the proposal from the various players for over 10 gigawatt of the fresh solar equipment manufacturing. Concept है ये वाला कि ये मंत्रालय ने रिसेंटली एक प्रपोजल को अडॉप्ट सॉरी रिसीव किया है वेरियस कंपनीज के द्वारा कि हम लोग क्या 10 गीगावाट का फ्रेश सोलर इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर कर सकते हैं क्या यहाँ पे। तो अगर बात की जाए अभी तक की एट प्रेजेंट करंटली अगर बात की जाए भारत के लिए तो 750 megawatt solar power project was inaugurated in the Rewa, Madhya Pradesh. ये इंपॉर्टेंट रहेगा स्टूडेंट्स। <clears throat> Prelims perspective से ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे कैपेसिटी देखिए कितना प्रोडक्शन आ रहा है, 750 मेगावाट का, जो इनॉग्रेट रिसेंटली किया गया मध्य प्रदेश के रेवा शहर में। क्लियर है? और अब थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन कर लीजिए आप लोग 750 मेगावाट प्रोजेक्ट का, तो लिख लीजिए आप लोग पैरेलली क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट रहती हैं ये चीजें। 750 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट, तो लीजिए शुरू करते हैं हम लोग। अब यहां पे लिखा सबसे पहला पॉइंट, कहते it is one of the Asia's, अगर मैं पूरे एशिया की बात करूं, कॉन्टिनेंट का जिक्र हो चुका है यहां पे, Asia's largest solar power project. Clear है स्टूडेंट्स? और अगर सेकंड की बात की जाए, मतलब इसी की डिटेल की बात की जाए कि 750 मेगावाट प्रोजेक्ट जो अभी भारत ने मध्य प्रदेश के रेवा शहर में लगाया, उसके लिए वो है क्या चीज़, किस तरीके से वो काम कर रहा है, कौन-कौन सी कंपनीज इसके अंदर इन्वॉल्व हो रखी हैं, क्या कोई ज्वाइंट वेंचर है, तो वो देखना इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहाँ पे लिखा कि it comprises of 3 solar generating units. तो 750 मेगावाट हमने प्रोडक्शन देना है, तो 3 सोलर जनरेटिंग यूनिट्स को लगाया गया और हर एक यूनिट की कितनी कैपेसिटी है, 250 मेगावाट्स की। क्लियर? कहते each located on 500 hectares of land situated inside a solar park. थोड़ा सा कंसेप्ट को देखिएगा, अगर 750 मेगावाट का प्रोडक्शन देना है तो हमने 3 यूनिट लगा दिए, हर एक यूनिट 250 मेगावाट प्रोडक्शन दे रहा है और एक यूनिट 500 हेक्टेयर की लैंड पे लगा हुआ है। और अगर बात की जाए तो टोटल कितनी जमीन हो रही है, 1500 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड। क्लियर? और अगर फिर से और चीज देखी जाए तो यहां पे लिखा कि डेवलप्ड, अब ये चीज इंपॉर्टेंट है civil services point of view से, कहते developed by Rewa ultra mega solar limited. Clear? और ये तो आ गया एक, मैं कंसेप्ट पे फोकस करवा रहा हूं, ये तो आ गई एक कंपनी जिसको आपने बोल दिया कि Rewa ultra mega solar limited आ गया। और दूसरी कौन सी कंपनी है, दूसरी आ रही है हमारे पास जिसने ज्वाइंट वेंचर किया, कहते joint venture company of मध्य प्रदेश। तो कंसेप्ट देखिए, joint venture company of Madhya Pradesh, कौन कौन सी, कौन कौन सी कंपनीज हैं जिन्होंने ज्वाइंट वेंचर साइन किया है। एक आ रही है आपकी, एक आती है यहां पे ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड, क्लियर है। और दूसरी कंपनी कौन सी आती है ज्वाइंट वेंचर के लिए ही स्टूडेंट्स याद रखिएगा, एक आ गई ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड, दूसरी आती है हमारे पास solar energy corporation of India, clear. और हमारे पास थर्ड कौन सी आती है, a central public sector undertaking. तो एक पीएसयू को भी ऐड कर दिया, मतलब भारत की कंपनी, क्लियर। तो ये तो थी हमारी कंपनी जिसने ज्वाइंट वेंचर किया किसके साथ, Rewa ultra mega solar solar limited के साथ। एक है आपकी ऊर्जा निगम, ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड, दूसरी आ गई solar energy corporation of India, तीसरी आ गई a central public sector undertaking. तो यहां तक कोई डाउट तो नहीं है। आगे बढ़ते हैं, एक बेसिक सामने डेफिनेशन को क्लियर किया। नेक्स्ट आया यहां पे कि these moves, अब ये जो मूव किए गए भारत के लिए वो एक कमिटमेंट को दर्शाते हैं कि हम लोग अटेन कर सकते हैं वो टारगेट जो है 175 गीगावाट्स का of installed renewable energy capacity by 2022। ये भारत का एक विजन है, एक एम है, एक ऑब्जेक्टिव है कि इंडिया ने एक अपना टारगेट को अचीव करना है कि भारत भी 175 गीगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी को मैन्युफैक्चर कर सकता है, प्रोड्यूस कर सकता है बाय द 2022। ये चीज याद रखिए। और यही 172, सॉरी, 175 गीगावाट्स के अंतर्गत ही ना 100 गीगावाट्स का सोलर इंस्टॉल्ड कैपेसिटी भी इंक्लूड किया गया। ये चीज याद रखिए आप लोग, क्लियर है। हालांकि ये चीज को मैं प्रीलिम से जोड़ता हूं, ये चीज का चांस है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ परसेंट का चांस है कि इट माइट कम। क्लियर। बढ़ते हैं आगे। यहां पे लिखा, कहते the this rise of interest in the domestic manufacturer of the solar equipments coincides with the other measures of the government to promote domestic industries. अरे वो कौन कौन सी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं, like increasing duty on the import across sectors including the solar powers. यहां तक कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? <clears throat> क्लियर है? मैं आपसे एक बात बोलना चाहूंगा, अगर बात की जाए हर एक सेशन के PDF की तो आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आप जाइएगा और वहां पे आपको लिंक मिल जाएगा जहां पे आपको PDF डाउनलोड हो जाएगी, और आप लोग ये कॉन्टिन्यूटी में देखते रहें क्योंकि ये सेशन आपको current affairs वाला सेशन आपको सिविल सर्विसेज के अंदर बहुत ज़्यादा मददगार रहने वाला है, क्योंकि हम लोग ना यहाँ पे जो भी न्यूज़ को कवर अप कर रहे हैं बहुत ही बारीकी से कर रहे हैं, वेल डिटेल्ड मैनर से कर रहे हैं, और हर एक पॉइंट जो स्लाइड में आपका लिखा हुआ है ना वो सिविल सर्विसेज के लिए इंपॉर्टेंट रहता है, यानी कि या फिर तो फिर Prelims के पर्सपेक्टिव से है वो या फिर Mains पर्सपेक्टिव से, यानी कि हर एक न्यूज़ का सिर्फ क्रक्स यहाँ पे हम लोग प्रॉपरली अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं। अगर फिर भी लगता है कि कोई प्रॉब्लम आती है, हम लोग उसके ऊपर प्रॉपरली हर एक न्यूज़ के अंदर डाटा एड ऑन पैरेलली करते जा रहे हैं और हम आगे भी करते रहेंगे इसी तरीके से। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है, कहते हैं there has been a significant progress. अब इसी तरीके से प्रोग्रेस मिलता है, सोलर कैपेसिटी के अंदर एडिशन हुआ सिंस 2014 से, 2014 से डेली बेसिस पे या ईयरली या मंथली बेसिस पे हम लोग धीरे धीरे करके एड ऑन करते जा रहे हैं, with India progressively emerging as the world's third largest solar market. मैं इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, भारत अब तीसरे स्थान पे आ गया है विश्व में कि थर्ड लार्जेस्ट सोलर मार्केट हमारा अब इंडिया है। यहां पे लिखा कि however the domestic solar equipment, जो अब हम लोग घरेलू उत्पाद करते हैं, बिजली प्रोड्यूस कर रहे हैं, एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे हैं डोमेस्टिकली, वो जो इक्विपमेंट्स हम यूज करते हैं, वो जो इक्विपमेंट्स काम पे आते हैं, वो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री से बन रहे हैं, has largely failed to capitalise on the opportunity. Even लिखा despite a 20 gigawatt demand for solar cell manufacturing, India's current average annual capacity is only around 3 gigawatt. तो ये हम लोगों के लिए एक चैलेंज आ गया। ये हालांकि दिखाया गया कि अगर 20 गीगावाट की डिमांड आ रही है for the cell, solar cell manufacturing, Bharat एक एवरेज पूरे साल में कितनी कैपेसिटी दे पा रहा है, 3 गीगावाट्स की। तो ये हमारे लिए चैलेंज है जिसको हमने ओवरकम करना है। उसके लिए क्या स्टेप्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेकर आती है वो हम लोग देखेंगे। आगे लिखा कि nearly 80% of the inputs and the components are imported from the China. अब कंसेप्ट देख लीजिए, जो सोलर हम लोग या बोल सकते हो कि जो सोलर पावर जनरेट करने में जो इक्विपमेंट्स की जरूरत पड़ती है, वो इक्विपमेंट्स 80% उस इक्विपमेंट से कंपोनेंट्स हम लोग चाइना से परचेस करते हैं, मतलब इंपोर्ट कर रहे हैं। As it was the top exporter of the solar cells and module to the India in the financial year 2019 से 20। क्लियर? इवन लिखा गया कि accounting for the 1.68 billion USD dollars of the product into the country. तो ये चीज आप समझ रहे हैं, हम लोगों के पास रॉ मटेरियल की कमी हो रही है सोलर पावर के लिए, क्योंकि हम लोग अगर सोलर पावर प्लांट इंस्टॉल्ड भी कर लेते हैं अगर एक जस्ट सेकंड, अगर इंस्टॉल करना भी है तो मैं अपने वर्ड्स को करेक्ट करता हूं, अगर इंस्टॉल करना भी है तो हम लोगों को एक चैलेंज, एक ओवरकम किसको करना है, जो रॉ मटेरियल है, जो सोलर पैनल्स हैं, उसको बनाना है पहले तो। क्लियर? नेक्स्ट आया यहाँ पे कि इंडिया हैज इंप्लीमेंटेड, अब भारत ने इंप्लीमेंट कर दिया एक ड्यूटीज को on import of solar equipments. अब कंसेप्ट है कि आपके भारत ने ड्यूटीज को इंपोर्ट कर दिया, वो ड्यूटीज जो सोलर इक्विपमेंट्स के इंपोर्ट पे लगेंगी अगर आप लोग चाइना से और मलेशिया से इसको इंपोर्ट करवा रहे हैं, which have extended until July 2021 at the rate of around 15%। Clear? कोई इश्यूज तो नहीं है? अगर कोई डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ता हूं, यहां पे लिखा however a safeguard duty is of limited durations. हालांकि ये जो ड्यूटी लगाई गई है ये लिमिटेड ड्यूरेशंस के लिए, तो बिल्कुल लिमिटेड ड्यूरेशंस ही लग, बोल सकते हो ना आप लोग, क्योंकि जुलाई 2021 तक हमने ये इंपोज किया, तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक के लिए हमने ये ड्यूटी को इंपोज कर दिया। And will therefore not induce people to make long-term commitments in term of investment. तो क्लियर है यहां तक? आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहां पे लिखा, एक मैंने न्यूज़पेपर की कटिंग लगाई है आप लोगों के लिए कि जो आपका लोकल प्रोडक्शन है, लोकल प्रोडक्शन क्लॉज आते हैं आपके along with duties is aimed at creating domestic manufacturing capabilities. Concept पे फोकस कीजिए, जो लोकल प्रोडक्शन है उस, और उसके ऊपर जो ड्यूटीज लग रही हैं वो एम करता है ताकि हम लोग क्रिएट कर सके डोमेस्टिकली, भारत के अंदर ही मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा सके। तो large orders are expected to boost confidence of the global players to invest in a manufacturing base in India. Clear? Even लिखा कि गवर्नमेंट, भारत सरकार भी प्लान कर रही है कि to ramp up the renewable energy production in the country, क्योंकि हमने तो देख ही रखा है कि 175 गीगावाट्स का जो भारत का एक विजन है, एक एम है। क्लियर? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां तक? यहां पे लिखा from around 70 gigawatt to about 225 gigawatts in the 4 years, ये अब और भी बढ़ गया। क्लियर? चलें आगे। ओके, हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आया, अभी इसी न्यूज पे चल रहे हैं हम लोग, तो आगे लिखा गया कि डिस्पाइट ऑल दीज इनिशिएटिव्स, हालांकि ये इनिशिएटिव्स के साथ साथ भी to incentive domestic production, the safeguard duties, domestic content, requirement policy and an approved list of models and the manufacturers, the expected scale up has not materialized. तो ये भी चैलेंजेस आ गए। क्लियर? ये चैलेंजेस हमें ओवरकम करने हैं। अब लिखा कि there are about 16 solar cell manufacturers in India, important लिख दीजिए।
ये चीज इंपॉर्टेंट है कि अभी तक भारत के अंदर 16 सोलर सेल्स हैं जो मैन्युफैक्चर कर रहे हैं भारत के अंदर, of which only half have a manufacturing capacity. अब 16 में से 8 के पास सिर्फ कैपेसिटी है, क्योंकि यहां पे मेंशन्ड है कि half have a manufacturing capacity of 100 megawatts और द हायर। तो आठ, सोलह में से 8 के पास ही कैपेसिटी है जो 100 मेगावाट्स या फिर उससे भी ज्यादा का उत्पाद कर सकते हैं भारत के अंदर। क्लियर? चलें आगे। नेक्स्ट आता है यहां पे ग्लोबल मार्केट। अब मैं पूरे विश्व की बात कर लूं तो ग्लोबल मार्केट के पर्सपेक्टिव्स में देख लीजिए आप लोग। तो यहां पे लिखा कि global market of solar wafer and ingot manufacturing is dominated by the China. अब चाइना पे ही डोमिनेशन हो रहा है, कहते whose companies dominate the Indian solar components market too with their competitive pricing. अब कंसेप्ट है, एक इक्विपमेंट यूज किया जाएगा सोलर पावर की जनरेशन के लिए। अब वो इक्विपमेंट अगर भारत के अंदर भी डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर हो रहा है, ये डोमेस-, जो डोमेस्टिकली हमने मैन्युफैक्चर किया उसको चाइना की कंपनीज डोमिनेट कर रही हैं on the base of price. मतलब हमें प्राइस के आधार पर चाइना डोमिनेट कर रहा है। क्लियर है? यहां पे लिखा कि it is an indication that the centre's Atmanirbhar Bharat Abhiyan could be yield early results in the solar energy space. तो कंसेप्ट आ गया फिर से स्टूडेंट्स, हमने जो एक चीज पढ़ी है सेल्फ रिलायंस की, तो उसके ऊपर भारत अब खरा उतरेगा। सोलर पावर को हम लोग एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं कि आत्मनिर्भर भारत अभियान। अब कंसेप्ट क्या है, आप लोग फिर से थोड़ा सा फोकस कीजिए यहाँ पे, हालांकि बहुत बेसिक है। मैं बोलता हूं यहां पे कि सोलर पावर हमें जनरेट करनी है। अरे जनरेट करने के लिए जो इक्विपमेंट्स लगेंगे वो हम लोग मतलब डोमेस्टिकली, डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर्ड कंपनी से परचेस करनी है हमें, ठीक है ना, जो भारत में बन रही हैं। अब हमें इसको आप ये बोल दो, यहां पे एक रोल प्ले कौन कर रहा है, ये यहां पे, यहां पे डोमिनेट कौन कर रहा है, आपको डोमिनेट किया जा रहा है on the basis of price, वो कर रहा है आपका चाइना। और अगर हम लोग इस चीज को भी एक साइड पे निग्लेक्ट कर दिए दें तो डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर जो प्रोडक्ट्स हैं, जो इक्विपमेंट्स है भारत के अंदर बन रहे हैं, वो एक प्रॉपर डायरेक्शंस में जा रहे हैं भारत के आत्मनिर्भर भारत के लिए, और या फिर आप बोल सकते हो सेल्फ रिलायंस के लिए। क्लियर है यहां तक? आगे बढ़े।
तो स्टूडेंट्स आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है मेगा कोविड टेस्टिंग लैब। हालांकि बहुत बहुत क्रूशियल रोल प्ले कर रही है ये चीज तो, तो जीएस पेपर 3 में आपको ये काफी ज्यादा मददगार रहेगी। और हम लोग शुरू करते हैं। मैं पहले बोल देता हूं ये न्यूज काफी लंबी चलने वाली है और काफी क्रूशियल भी है, क्योंकि एक बार एक चीज अगर पढ़ लें तो बार बार उसको रिवीजन करने में प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। क्लियर है? तो यहां पे लिखा कि the Council of Scientific and the Industrial Research, जिसको आप लोग CSIR बोलते हो, is working on the developing. अब आपका CSIR department है वो काम कर रहा है, डेवलपमेंट कर रहा है किसके ऊपर? मेगा लैब्स के ऊपर, to speed up the testing as well as improve the accuracy of the testing for the COVID-19 patients cases. Important है। क्लियर? अब यहां पे है what do you mean by CSIR। अब आप लोग इसके ऊपर थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन कर लीजिए। CSIR यहां पे लिखा है नंबर 1, कहते it is the largest research and development organization in India. Even लिखा कि जो आपका CSIR है वो पैन इंडिया के अंदर प्रेजेंट अपनी रखता है, प्रेजेंस है उसकी, and has a dynamic network. Clear है स्टूडेंट्स? इवन यहां पे अगर एक और चीज लिखी जाए, एस्टैब्लिश्ड इन 1942 सितंबर। क्लियर है? थर्ड पॉइंट लिखा गया यहां पे, इसका लोकेशन कहां पे है, हेडक्वार्टर्स बोल सकते हो। Clear? Next point, founded by. अब कंसेप्ट आ गया, आपने लिख दिया फाउंडेड बाय। अरे स्टूडेंट्स, CSIR जो रिसर्च के ऊपर काम कर रहा है वो कौन से मंत्रालय के अंदर आएगा? वो आता है आपका founded by Ministry of Science and Technology and it operate as an autonomous body. Focus कीजिए, एक ऑटोनॉमस बॉडी का दर्जा दिया गया है through the, just a second, through the Societies Regulation Act 1860। तो ये है आपकी न्यूज, ये है बेसिक डेफिनेशन जिसको आपने बोला है सी एस आई आर, मतलब the Council of Scientific and the Industrial Research. अब ये डेवलपमेंट पे लगे हुए हैं मशीन्स के ऊपर, वो मशीन जो कोविड टेस्टिंग को इंक्रीज कर पाए, उसी एक्यूरेसी को इंक्रीज कर पाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि लार्ज मशीन्स, जो बड़ी मशीन्स हैं, हम लोग उसको बोलते हैं next generation sequencing machines will be modified. अब ये वो मॉडिफाई हो रही हैं टू सीक्वेंस 1500 से 3000 viral genomes at a go for detecting the SARS CoV two novel corona virus in these labs. Important, ये है Prelims पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट कि एम क्या है सी एस आई आर का, क्यों वो मशीन्स को डेवलप कर रहा है। तो 1500 से 3000 वायरल जीनोम्स को एक बार में डिटेक्ट करेगा वो। क्लियर है? इवन यहां पे लिखा कि दीज मशीन्स, अब ये machines are also used for the sequencing human genomes. अब what do you mean by sequencing human genomes, तो है क्या, यहीं पे लिख लेते हैं। यहां पे बोला गया कि जस्ट अ सेकेंड, ये बोलते हैं कि a genome is an organism, ये एक ऑर्गेनिज्म है और क्या चीज है, मतलब कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए। अरे DNA deoxyribose nucleic acid including all of its genes. Clear है? आगे बढ़े, ओके क्लियर कर लेता हूं अब, ठीक है। तो हमने पहला देख लिया, सेकंड देख लिया, थर्ड देख रहे हैं। ये लिखा गया कि सीक्वेंसिंग ह्यूमन जीनोम्स को भी ये देख सकता है। इवन जो आपकी एनजीएस है, मतलब नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन्स हैं, जो also find found two lineages of corona virus which were unknown in Indian population so far. Clear? आगे बढ़ते हैं।
लिखा यहां पे the CSIR has partnered with, अब ये पार्टनर हो चुका है भारत की जो सीएसआईआर डिपार्टमेंट है वो पार्टनर हो चुका है किससे, the US based Illumina, a company that specializes in the manufacturing of the next generation machines, sequencing machines. Clear है? कहते हैं सो फार अभी तक का 3086 कंसेप्ट है, अभी तक 3086 sequences of the virus isolated from the human have been shared by the 57 countries, with India sharing 9 whole genome sequences of the novel coronavirus with the global initiative on sharing all influenza data, जिसको बोला गया GISAID, that means Global Initiative on Sharing All Influenza Data। मैं ये फिर से Prelims पर्सपेक्टिव से ये चीज आपको नोट करके के लिए बोल रहा हूं, रिक्वेस्ट है, ये चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं इस तरीके की। क्लियर? बढ़े आगे। नेक्स्ट आया यहां पे कि जो नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन्स हैं वो टेस्ट करती हैं उसकी सेंसिटिविटी कितनी है, मतलब अगर बात की जाए तो एक्यूरेसी को लेकर तो वो है 97.53%, तो लगभग लगभग 98% के आसपास आपको उसकी सेंसिटिविटी देखने को मिलती है, एज कंपेयर टू द 70 से 80% एक्यूरेसी मिलती है हमें आरटीपीसीआर टेस्ट में, जो आजकल रिसेंटली हम लोग देख रहे हैं जो पॉपुलेशन करवा रही है। आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म क्या है? Reverse transcription polymerase chain reaction and 50% accuracy of antigen test. Clear है ये चीज आपको? आगे देखते हैं हम लोग, यहां पे लिखा कि दिस इज प्राइमरीली बिकॉज, अब ऐसा क्यों है? क्योंकि जो आरटीपीसीआर टेस्ट है वो आइडेंटिफाई करेगा सार्स कोव टू वायरस को। याद रखें वो सार्स कोव टू वायरस को अगर आइडेंटिफाई करता है बाय, अरे किसके through? By exploring only specific sections of the virus. अब ऐसा नहीं है कि वायरस के हर एक सेक्शन को वो डिटेल स्टडी कर रहे हैं, नहीं, बस वायरस के एक पर्टिकुलर सेक्शन का एक जनरल डिटेल स्टडी कर लेते हैं वहां पे, क्योंकि लिखा है कि by exploring only specific section of the virus, whereas genomes method can read a bigger chunk of the virus genome and thereby provide more certainty. अगर आप लोग आरटीपीसीआर टेस्ट से एक वायरस का एक पर्टिकुलर सेक्शन को एक्सप्लोर करते हैं और उन्हीं के आधार पर हम लोग रिजल्ट को प्रोड्यूस करते हैं, either that person is positive और नेगेटिव। अगर हम लोग नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग मशीन को यूज करते हैं तो वो पूरे वायरस का काफी बड़ा जीनोम्स का उसको प्रॉपर स्टडी करेगा और डिटेल काफी बढ़िया बनकर आएगी, तभी तो सेंसिटिविटी रखी गई है 97.53% in comparison to 70 to 80% accuracy of RT-PCR test, जो फुल फॉर्म रहता है reverse transcription polymerase chain reaction. तो स्टूडेंट्स यहां तक क्लियर है?
तभी तो लिखा and thereby provide more certainty. Clear? ये हालांकि इंपॉर्टेंट है, ये एक बेस है, ये एक बैकग्राउंड है आपके टेस्ट का। क्लियर? जो टेस्ट आजकल चल रहे हैं, इवन आगे लिखा है कि NGS identified cases as either positive और negative when RT-PCR found them to be inconclusive, so this can also be used as a confirmatory test. अब कंसेप्ट है, अगर N-, NGS machine से हम लोग टेस्ट करते हैं तो हम लोग एक कॉन्फर्मेटरी टेस्ट को बोल सकते हैं कि कंफर्म हो जाएगा कि either that person is positive और नेगेटिव। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब भारत के अंदर जो Indian Council of Medical Research है उसके तहत कि लिखा कि according to Indian Council of Medical Research ICMR, जो न्यू दिल्ली के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर्स देखना है, ये बोलते हैं कि जो नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग टेस्ट है can space up from present approx 7.5 lakh test per day to at a, a million per day. Concept पे फोकस कीजिए, तभी तो आपका CSIR department next generation sequencing test के ऊपर बहुत फोकस दे रहा है और उसके ऊपर बहुत ही ज्यादा काम भी कर रहा है। क्योंकि अगर आज की बात की जाए भारत के अंदर, लेट से अगर आज 7.5 लाख टेस्ट, टेस्ट होते हैं एक दिन के अंदर पूरे भारत में, तो with the help of next generation sequencing machine हम लोग 1 मिलियन टेस्ट कर सकते हैं एक दिन के अंदर, मतलब 10 लाख के आसपास हम लोग टेस्ट कर देंगे एक दिन के अंदर। तो आप वो भी कंसेप्ट देख लीजिए कि हम लोगों ने जो टेस्टिंग एफिशिएंसी है वो भी कितनी बढ़ा दी। इवन टेस्ट के रिजल्ट्स की एफिशिएंसी तो 97.53% हमने पढ़ी है यहाँ पे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब लिखा कि unlike RT-PCR test that needs primers and probes, which is a key hurdle in oper-, operationalizing such test on a mass scale early on in and the pandemic, the NGS does not need primes, sorry, primers and probes and only need custom reagents. तो क्लियर है ये चीज आपको? आगे बढ़ें। अब जीनोम स्टडी क्या चीज होती है, थोड़ा सा आप इसके ऊपर भी फोकस कीजिए। यहां पे लिखा है कि a look at how next generation sequencing work. अब किस तरीके से है, ये न्यूज़पेपर्स की कटिंग्स हमने यूज की है यहाँ पे। तो लिखा गया कि जो नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग है involve scanning the entire virus, हमने अभी देख लिया था क्योंकि आरटीपीसीआर टेस्ट वायरस के एक पर्टिकुलर सेक्शन को स्टडी करते हैं। लीजिए ये समझ में आ गया। यहां पे लिखा कि अब ये मशीन हेल्प कर देगी identify more places where the SARS-CoV-2 virus differ from related virus. मतलब एक वायरस दूसरे वायरस से कितना रिलेट करता है, फिर कितना डिफरेंट है from related virus, and can also help developing new diagnose, new diagnostic test. Clear?
Two lineages of the virus never been seen before in Indian genomes were also found. अब सेंसिटिविटी हमने देख ही लिया था 97.53% का है। ये क्या बोलता है? Ability to confirm those who have virus as positive. Clear है? आगे बढ़ते हैं। यहां पे लिखा कि primers are short sequence of DNA. अब कंसेप्ट है, हमने जो पढ़ा ना कि प्राइमर्स, जब हमने NCH next generation sequencing machine को आरटीपीसीआर टेस्ट से हमने कंपैरिजन किया तो वहां पे जो प्राइमर्स यूज किया गया वर्ड, वो क्या चीज है? एक सीक्वेंस है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड का, काफी छोटा, use to amplify a particular DNA. अरे एम्पलीफाई मतलब बड़ा कर देगा डीएनए के सीक्वेंस को प्राइमर्स। अब प्रोब, अब प्रोब क्या चीज है? A probe is a small radioactively या फिर फ्लोरोसेंटली लेबल्ड डीएनए सीक्वेंस है, use to identify a particular DNA sequence. ये डीएनए के एक पर्टिकुलर सीक्वेंस को आइडेंटिफाई करवाने में आपकी हेल्प करेगा। कौन? प्रोब। और प्राइमर्स क्या कर देंगे? एक एम्पलीफाई कर देंगे डीएनए के पर्टिकुलर सीक्वेंस को for the detail studies. Clear? <coughs> अब what do you mean by reagent? कहते रीएजेंट डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड का क्या रहता है, वो डिजाइन किया गया है to easily prepare DNA extracts from the animal tissues that can be used directly in the PCR test. Clear? Even लिखा कि establishing the hubs capable of whole genome sequencing who help track significant mutations in the virus. अरे म्यूटेशन मतलब जो अपना रूप बदल रहा है, जो अपने कैरेक्टरिस्टिक्स को चेंज कर रहा है, ठीक है ना, वो virus can be repurposed for all, for any kind of outbreak, be they of viral or the bacterial organ. Clear? लिखा कि next generation sequencing can also be used to develop new diagnostics test for the COVID-19. तो क्लियर है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे बढ़ें। अब आते हैं टेस्टिंग फॉर द कोविड-19। कहते हैं different methods of testing are being experienced in the country to trace COVID-19 infections. Some of these are RT-PCR test, rapid antigen detection test, RT-nPCR test, fluida test, ELISA antibody test. तो हम लोग इसका बेसिक से पढ़ लेते हैं, आप लोग बस मेरे साथ बने रहें यहाँ पे।
सो नंबर वन हमने देखना है आरटीपीसीआर टेस्ट क्या चीज है। तो स्टूडेंट्स मैं शुरू करता हूं यहां से। ये है क्या चीज, कहते हैं कैरी मुलिस। मैं आरटीपीसीआर टेस्ट की बात कर रहा हूं कि Kary Mullis the American biochemist invented, इन्होंने ही तो इन्वेंशन किया था, invented the PCR technique. ठीक, he was awarded the Nobel Prize for Chemistry in 1993. So एक मिनट स्टूडेंट्स, ये चीज थोड़ी सी आप लोग ध्यान में रखना कि हमने जो अभी देखा है, जो हम लोग भारत के अंदर यूज भी कर रहे हैं RT-PCR test for the novel corona virus detection के लिए, वो डिजाइन डेवलप किया गया था कैरी मुलिस के द्वारा, एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट हैं और इनको नोबल केमिस्ट्री के अंदर, सॉरी नोबेल प्राइज भी मिला है केमिस्ट्री के अंदर इन 1993। क्लियर? आगे चलते हैं। अब आगे की अगर बात की जाए सेकंड की, रैपिड, बस आप लोग ये चीज को ना, डाटा जो हम लोग ऐड कर रहे हैं प्लीज इसको नोट डाउन करें, काफी इंपॉर्टेंट रहता है। रैपिड एंटीजन डिटेक्शन टेस्ट, अब ये क्या चीज है, कहते हैं it is a test on swab nasals samples that detect. अब ये क्या चीज डिटेक्ट करेगा, ये डिटेक्ट कर देंगे एंटीजन्स को। क्लियर? और हमारा थर्ड क्या आता है स्टूडेंट्स, हमारा थर्ड आता है आरटीएन पीसीआर टेस्ट। अब what do you mean by RTN PCR test? तो ये चीज क्या है, यहां पे लिखा गया कि it is a reverse transcription nested polymerase chain reaction. Clear? और इवन हम लोग इसको इस तरीके से लिखते हैं कि आरटीएन पीसीआर टेस्ट।
क्लियर है? तो अभी तक की अगर मैं बात करूं, अभी तक की अगर हम लोग यहां पे देख लें तो हमने आरटीपीसीआर को देख लिया, एक बेसिक बेसिक पढ़ रहे हैं, रैपिड को देख लिया, आरटीएनपीसीआर टेस्ट को देख लिया। अब students what do you mean by, what do you mean by Fluidda test, इसको भी फोकस कर लीजिए प्लीज आप लोग। तो यहां पे लिखा the Fluidda is a paper strip test that detects the coronavirus in an hour, जो एक घंटे के अंदर आपको रिजल्ट दे देगा। और ये पेपर स्ट्रिप टेस्ट बेस्ड है आपका फ्लेओडा टेस्ट जिसको आप लोग बोलते हो। क्लियर है यहां तक? अगर कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। आगे बढ़े, ओके, हम लोग आगे चलते हैं। तो हमारा नेक्स्ट हमारी रहती है कि एलाइजा एंटीबॉडी टेस्ट क्या चीज है स्टूडेंट्स, तो उसके ऊपर फोकस कीजिए आप लोग। तो ये लीजिए, what do you mean by ELISA antibody test, वो है क्या चीज। अब देखिए यहां पे ये लिखा गया कि ये एंजाइम्स हैं, जो enzymes linked immunosorbent assay is a test that detects. अब ये जो आपका एलाइजा एंटीबॉडी टेस्ट है ना स्टूडेंट्स, वो डिटेक्ट क्या करता है, वो डिटेक्ट करेगा and measure antibodies in blood. Clear? Even अगर और इसके ऊपर डाटा लिखा जाए तो लिखा कि the test can be used to determine antibodies related to the certain infectious conditions. Clear है स्टूडेंट्स, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है? आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पे लिखा एलाइजा के लिए ही कहते हैं it can be used to diagnose HIV which causes AIDS, even Zika virus etcetera. ये है आपका एलाइजा एंटीबॉडी टेस्ट। क्लियर? कोई डाउट तो नहीं आपको? अगर कोई डाउट है स्टूडेंट्स तो प्लीज रिक्वेस्ट करता हूं कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखें। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं हम लोग। हमारी आज की नेक्स्ट न्यूज रहती है कि Sutlej Yamuna link canal project, ये आपका काफी इंपॉर्टेंट रहेगा ज्योग्राफिकल एस्पेक्ट्स को लेकर। क्लियर है? तो शुरू करते हैं। यहां पे, यहां पे लिखा कि chief minister of Punjab has warned the centre. अब पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने वार्न किया सेंटर को of political unrest in the state if asked to proceed with the Sutlej Yamuna link canal project, जिसको बोला गया S Y L, Sutlej Yamuna link inter. Clear है ना? <clears throat> नेक्स्ट आगे चलते हैं। यहां बोला गया कि Punjab has staked claims to Yamuna's water and also reiterated the need for a tribunal on the water sharing. तो क्लियर है? 1960s की बात करते हैं, बैकग्राउंड में चले तो क्या चीज है, कहते हैं the dispute can be trace back to the Indus water treaty. अरे इंडस वाटर ट्रीटी क्या है, जो भारत और पाकिस्तान के बीच में हुई थी कि भारत ने इंडस नदी को लेकर कितना पानी यूज करना है और पाकिस्तान ने कितना यूज करना है, तो वो है आपकी इंडस वाटर ट्रीटी जो भारत और पाकिस्तान के बीच में साइन हुई थी 1960 में, 1960 में। Clear? Allowing the former free and the unrestricted use of Ravi, Beas and Satluj river water. Clear? अगर आगे चलें 1966 की, कि जब हरियाणा बना फ्रॉम द ओल्ड पंजाब, या आप ऐसा बोल सकते हो जब पंजाब बना था, जब पार्टीशन हुई थी, creation of Haryana from the old undivided Punjab presented the problems of giving Haryana its share of river water. Clear है? यहां बोला गया for Haryana to get its share of water. अब हरियाणा को जो अपना पानी का हिस्सा चाहिए सतलुज नदी से और उसकी ट्रिब्यूटरी और एंड इट्स ट्रिब्यूटरी ब्यास से, a canal linking the Satluj with the Yamuna was planned, जिसको बोला गया Sutlej Yamuna link canal. Clear है? ये कंसेप्ट है, यहां पे आप लोग देख लीजिएगा। कहते हैं 122 kilometre length of main Sutlej Yamuna link canal है जो पंजाब के अंदर है। Even 495 kilometre length of canal including minors and the distributaries in Punjab. अरे कंसेप्ट हमने डिस्ट्रीब्यूटरीज को भी इसके अंदर इंक्लूड कर लिया। क्लियर?
यहां पे आप लोग कंसेप्ट देख सकते हैं, कहते हैं an area that would have benefited 3.2 lakh acres. तो ये तो बात की गई थी पंजाब की। तो यहां से जो आपकी सतलुज नदी निकलती है अगर हरियाणा की तरफ जाती है तो उसको लिंक करना है यमुना से, ताकि हरियाणा का भी जो वाटर क्राइसिस की प्रॉब्लम है वो दूर हो सके। तो इसी को लेकर काफी ज्यादा डिस्प्यूट रहता है इन दोनों भारत के राज्यों के बीच में। क्लियर? और वो क्या है आगे डिस्कस करते हैं हम। यहां पे लिखा कि इन 1981, 1981 में दोनों राज्यों ने म्यूचुअली एग्री कर लिया था रीएलोकेशन ऑफ वाटर को लेकर। क्लियर? तो इसी के तहत 1982 ठीक एक साल के बाद कंस्ट्रक्शन हुआ 214 किलोमीटर का, मतलब 214 किलोमीटर का, जिसको बोल दिया गया Sutlej Yamuna link was launched in Kapuri village Punjab. हुआ क्या, agitations, protest and assassinations were carried out in the protest, creating the environment of terrorism in the state and making the issue of the national security. तो इसी चीजें, चीजों को लेकर टेररिज्म बहुत बड़ा, असैसिनेशंस हुई, तो नेशनल सिक्योरिटी का रीजन भी खड़ा हो गया। तो उसी के तहत पे ये इतना ज्यादा जो मास्कर्स हो रहे थे 1996 में हरियाणा ने सुप्रीम कोर्ट में मूव गई, अपना याचिका दायर की, जिसको देखते हुए डायरेक्शंस जारी किए गए by the Supreme Court to Punjab to complete the work on the Sutlej Yamuna link. अब 2002 एंड 2004 में Supreme Court directed the Punjab to complete the work in its territory. किसको लेकर? अरे 214 किलोमीटर सतलुज यमुना लिंक को लेकर। 2004 में पंजाब असेंबली ने पास किया था the Punjab termination of agreement act, जिसके तहत क्या था कि terminating its water sharing agreement, खारिज करते हैं वो लोग पंजाब से, and thus jeopardizing the construction of Sutlej Yamuna link in Punjab. तो यहां पे लिखा 2016 में Supreme Court stated sorry started the hearing, उन्होंने हियरिंग्स को स्टार्ट किया into a presidential reference article 143 के तहत to decide on the legality of the 204 Act and declared that Punjab re, uh, sorry the Punjab re, reneged on its promise to share the water of the river. Thus, the act was termed constitutionally invalid. Clear? तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको इनवैलिड बोल दिया था। आगे आया ये कंसेप्ट है 1966 में हमने अभी देख लिया। 1997 में क्या हुआ था, जो लैंड एक्विजिशन स्टार्ट की गई थी 214 किलोमीटर के सतलुज यमुना लिंक को लेकर। कहते ये जो 214 किलोमीटर की हम लोग बात कर रहे हैं सतलुज यमुना लिंक को लेकर, ये 214 में से 122 किलोमीटर पंजाब में है, 92 किलोमीटर हरियाणा में आता है आपका एरिया। क्लियर?
यहां पे लिखा कि 1980 में हरियाणा कंप्लीटेड इट्स पोर्शन, मतलब 92 किलोमीटर का जो कैनाल बनाना है वो हरियाणा ने कंप्लीट कर दिया। Punjab skips deadline, move Supreme Court repeatedly. Clear है? इवन 2004 में Supreme Court order the Punjab to complete the canal, state government passes the act terminating the water sharing pact, matter referred to the Supreme Court for the presidential references still pending, जो आज भी पेंडिंग में है। क्लियर है? आगे इसी को देखते हैं यहाँ पे तो लिखा कि Supreme Court has directed the chief minister, तो सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब के और हरियाणा के दोनों चीफ मिनिस्टर्स को एक निर्देश जारी किया गया टू नेगोशिएट कीजिए and settle the Satluj Yamuna Canal issue at the highest political level to be mediated by the center. Clear है स्टूडेंट्स यहां तक? आगे चलते हैं। यहां बोला कि पंजाब हैज आस्क्ड, अब पंजाब को पूछा गया for a tribunal for fresh time bound assessments of the water availability. Even Punjab is facing severe water crisis. हालांकि पंजाब अगर बहुत ज्यादा पानी की किल्लत में है, severe water crisis है, due to over exploitation of its underground water aquifers for the wheat and the paddy monocycle, क्योंकि पंजाब में वीट और पैडी की इरिगेशन को लेकर जो पंजाब ऑलरेडी ओवर एक्सप्लॉइट कर चुका है अंडरग्राउंड वाटर को लेकर, इसीलिए तो पंजाब फेस कर रहा है सिवियर वाटर क्राइसिस को। क्लियर? लिखा कि according to the Central Ground Water Authority reports, अब ये क्या चीज है Central Ground Water Authority reports, its underground water is over exploited in about 79% of the state. अब students Central Ground Water Authority report है क्या चीज, इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं आप लोग। तो प्लीज यहां पे डाटा आप फिर से एड ऑन कीजिए। तो लिखा कि Central Ground Water Authority, clear है? तो है क्या चीज ये, देखें आप लोग। नंबर वन, तो यहां पे लिखा कहते it is a subordinate office of the, अब कंसेप्ट पे फोकस कीजिए, फिर से वही बात बोलता हूं कि जो सेंटर की ग्राउंड वाटर अथॉरिटी है वो एक सबऑर्डिनेट ऑफिस है किसका, office of the Ministry of Water Resources and is the national apex agency.
entrusted with the responsibilities of providing. अब कंसेप्ट है नेशनल एपेक्स एजेंसी भी बोल दिया गया, और इसके ऊपर क्या जिम्मेदारी आती है? Responsibilities of providing scientific inputs for managements, exploration, monitoring, assessments, augmentations. तो ये एक बेसिक डेफिनेशन लिखवा रहा हूं आपको मैं। ऑगमेंटेशंस होते हैं and regulation of ground water resources of the country. So this is your Central Ground Water Authority. और अगर मैं और भी यहां पे लिखा जाए, ये एस्टैब्लिश कब हुई थी? Established in 1970 by renaming, by renaming the exploratory tubewells organization. तो फोकस कर लो फिर से स्टूडेंट्स कंसेप्ट को कि जो हमने पढ़ा है ना कि जो आपका एक्सप्लोरेटरी ट्यूबवेल ऑर्गेनाइजेशन है उसको रीनेम कर दिया गया था सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी में 1970 में। तो यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। फिर भी कोई डाउट है तो रिक्वेस्ट करूंगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप लोग, ताकि मैं आपकी मदद कर सकूं। तो उनके तहत कि पंजाब का 79% ग्राउंड वाटर ओवर एक्सप्लॉइट हो चुका है। Punjab feel that it has utilized its precious ground water resources to grow crops for the entire country and should not be forced to share its water as it faces the threat of desertifications. Clear? Punjab बोलता है उसने अनाज को उगाने में अपना maximum ground water over exploit कर दिया देश के लिए, अब पंजाब को फोर्स ना किया जाए पानी शेयर करने के लिए, क्योंकि पंजाब इन फ्यूचर में शायद फेस कर सकता है डेजर्टिफिकेशन जैसे प्रोसेसेस को।
यहां पे लिखा Also, the youth of the state may start feeling that the state has been discriminated against once the construction of the canal restarts. तो ये तो था पंजाब के व्यूज को लेकर, क्लियर है। अब आर्टिकल 143 क्या चीज है, लिखा the constitution under the 143 article वो ऑथराइज करता है प्रेसिडेंट को to seek the opinion of the Supreme Court in the two categories of the matter. कहते on any question of the law, अब कोई भी क्वेश्चन अगर कानून के ऊपर आता है और fact of the public importance which has arisen or which is likely to arise, the Supreme Court may tender or may refuse to tender its opinion to the president. Important. ये पावर्स की बात की गई है अंडर द आर्टिकल 143। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। यहां पे और लिखा कि ऑन एनी डिस्प्यूट, अब कोई भी डिस्प्यूट अराइज होता है out of any pre constitution treaty, agreements को लेकर, कोवनेंट्स को लेकर, एंगेजमेंट्स को लेकर, सेनेडर्स, अदर सिमिलर इंस्ट्रूमेंट्स को लेकर, here Supreme Court must tender an opinion to the president. Clear है? नेक्स्ट आया, कहते बोथ केसेस में the opinion expressed by the Supreme Court is only advisory and not a judicial pronouncement, hence it is not binding on the president. तो ये आज सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के ऊपर बाइंड नहीं करते, ये चीज याद रखें। References made by the president under the article 143 are decided by the bench consisting of at least 5 judges. तो स्टूडेंट्स, यहां तक किसी को कोई डाउट है तो आज का सेशन में मैं यहीं तक खत्म करता हूं। किसी को कोई भी डाउट रहेगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर लिखकर बताइए। क्लियर है? क्योंकि जब तक आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स को नहीं लिखेंगे तब तक मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व आउट नहीं कर पाऊंगा। और मैं आशा करता हूं कि आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। तो बस आप लोग मेरे साथ बने रहें, क्योंकि हम लोग इसी तरीके से अपने जो current affairs हैं वो कवर अप कर जाएंगे मोर देन 1 ईयर के current affairs in 70 days. Students एक चीज याद रखें, ये सेशन मैं कंटिन्यूटी में चलाऊंगा जब तक आपका अप्रैल 2021 के current affairs को हम लोग कवर अप नहीं कर लेते फ्रॉम द March 2020 के current affairs को। क्लियर है? So thank you friends.